अरे मेरे विला को देखो यहां कार पार्क करना मुश्किल है चलो इसे फिर से बनाते हैं ताकि यह और भी शानदार लगे सबसे पहले हम एक चाइनीज स्टाइल रॉयल दर्वाजा लगाएंगे जिससे पार्किंग एरिया अलग हो जाएगा और 40 सेंटीमीटर नीचे खोदेंगे हम ग्रेवल का फाउंडेशन के रूप में उपयोग करेंगे और फिर ग्राउंड को धसने से रोकने के लिए रिन्फोर्स्ट कंक्रीट डालेंगे इस तरह ड्राइविंग से फ्लोर टाइल्स को नुकसान नहीं होगा हम ग्राउंड पर डेकोरेटिव लाइट स्ट्रिप्स भी लगाएंगे जिससे एक स्टॉप पार्किंग ज्यादा सुरक्षित और प्रैक्टिकल हो जाएगी मैं पानी की सुविधा नहीं चाहता इसलिए हम एक नया लैंड्सकेप बनाएंगे पवेलियन के साइड पर एक व्यूइंग वाल होगी जिसमें उपर चाइनीज स्मूथ ब्रिक्स होंगे आखिरी टच में माउंटेन पीक्स और ग्रीन पॉंड्स शामिल होंगे भले ही यहाँ पानी ना हो यह अभी भी शानदार और खूपसूरत लगेगा हम एक आराम दायक कोने वाला एरिया बनाएंगे जिसमें तीन स्टेप्स और एक रेज्ट प्रोटेक्टिव प्लेट फार्म होगा इससे जगह और भी इंट्रेस्टिंग और चैटिंग के लिए एक शान्त स्थान मिलेगा हम दीवार के खिलाफ एक गैलरी फ्रेम सेट करेंगे इसे पवेलियन से जोडेंगे और इसे एंट्रेंस डोर के सामने रखेंगे पाइन ट्री छाया देगा और हवा और रेद को रोकने में मदद करेगा ये डिजाइन कैसा लगा? मुझे लगता है कि ये आपके पडोसी को जरूर जलाएगा